राम जन्मभूमि Ayodhya भारत के सबसे महत्वपूर्ण तीर्थ स्थलों में से एक है। यह हिंदुओं के लिए आस्था का केंद्र है और Bhagwan Ram के जन्मस्थान के रूप में पूजनीय है। Ayodhya की पवित्र भूमि सरयू नदी के तट पर बसी है और सदियों से धार्मिक महत्व रखती है। रामायण के अनुसार Ayodhya प्राचीन कोसल साम्राज्य की राजधानी थी और राजा दशरथ की राजधानी थी। Bhagwan Ram का जन्म यहीं हुआ था और उनके जीवन की कई महत्वपूर्ण घटनाएं यहीं घटित हुईं। Ayodhya को भगवान विष्णु के अवतार के रूप में माना जाता है और इसलिए इसे धर्म की नगरी भी कहा जाता है। विश्वासियों का मानना है कि यह स्थान सदियों से राम के जन्मस्थान के रूप में पूजनीय रहा है। प्राचीन मंदिरों का उल्लेख मिलता है जो यहाँ सदियों से खड़े थे। हालांकि सोलहवीं सदी में मुगल आक्रमणकारी बाबर ने इस स्थान पर एक मस्जिद बनवा दी थी। यह इस स्थान पर विवाद का कारण बना और सदियों से तनाव का विषय रहा है। उन्नीस सौ बावन में विवादित ढांचा गिरा दिया गया था और उसके बाद राम जन्मभूमि पर एक अस्थायी मंदिर बनाया गया था। 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐतिहासिक फैसला सुनाया जिसमें विवादित भूमि को राम जन्मभूमि ट्रस्ट को सौंपने का आदेश दिया गया था। इस फैसले के बाद से भव्य Ram Mandir के निर्माण का काम तेजी से चल रहा है। मंदिर का निर्माण कार्य 2020 में शुरू हुआ था और तब से तेजी से प्रगति कर रहा है। मंदिर को रामनवमी 2024 तक बनकर तैयार होने की उम्मीद है। यह मंदिर भारत के सबसे बड़े मंदिरों में से एक होगा और इसमें कई मंडप, मूर्तियां और तीर्थयात्रियों के लिए सुविधाएं होंगी। राम जन्मभूमि का निर्माण केवल एक मंदिर का निर्माण नहीं है, बल्कि यह भारत के इतिहास और संस्कृति का एक महत्वपूर्ण क्षण है। यह लाखों हिंदुओं की आस्था का प्रतिबिंब है और राष्ट्रीय एकता का प्रतीक है। मंदिर के निर्माण से सामाजिक सद्भावना को बढ़ावा मिलने की उम्मीद है और यह Ayodhya को एक प्रमुख तीर्थस्थल के रूप में और अधिक स्थापित करेगा। Ayodhya की यात्रा हिंदुओं के लिए एक पवित्र अनुभव है। राम जन्मभूमि के अलावा Ayodhya में घूमने के लिए कई अन्य स्थान हैं, जिनमें हनुमान गढ़ी, कनक भवन, राम की पैड़ी और सरयू घाट शामिल हैं। Ayodhya की यात्रा आध्यात्मिक शांति और सांस्कृतिक अनुभव प्रदान करती है। मुझे उम्मीद है कि राम जन्मभूमि Ayodhya के बारे में यह जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। यदि आप Ayodhya की यात्रा करने की योजना बना रहे हैं तो मैं आपको अग्रिम शुभकामनाएं देता हूं।